नमस्कार, RS Annapurna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम सूरन और हरे मटर की सब्ज़ी बनाना सीखेंगे। कढ़ाई में हमने एक बड़ा साइज़ का प्याज डाला है। हमने एक चम्मच तेल लिया था, एक छोटा चम्मच तेल, और उसमें हमें इस प्याज को गोल्डन ब्राउन कर लेना है। अब हम उसमें बारह तेरह कलियाँ लहसुन की डालेंगे, तीन हरी मिर्च डालेंगे और एक इंच अदरक जिसे हमने बारीक काट कर डाला है, इसे हमें दो मिनट और साथ में भून लेना है। अब इसमें दो चम्मच नारियल का बुरादा डालेंगे। आप चाहे तो नारियल को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें दो बड़े साइज़ का टमाटर काट कर डालेंगे और इसे भी साथ में भून लेना है। टमाटर जल्दी गल जाए इसके लिए हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे टमाटर अच्छी तरह गल जाए। अब हम इसे ढक कर टमाटर गलने तक पका लेंगे। देखिए अब टमाटर भी अच्छी तरह गल चुका है। ये हमने मसाला तैयार किया है, इसे अब हम ठंडा कर लेंगे और ठंडा करके इसका एक बारीक पेस्ट बना लेंगे। देखिए बिल्कुल अच्छी तरह गल चुका है और इसका हमें एक पेस्ट बना लेना है ठंडा करके। कढ़ाई में हमने दो बड़ा चम्मच तेल गर्म कर लिया है, उसमें हम सूरन डालेंगे। सूरन को पहले हमने उबाल लिया था, फिर उसे छील कर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। देखिए अब यह गोल्डन ब्राउन हो चुका है, इसे अब हम निकाल लेंगे और बचे तेल में हम सब्जी बनाएँगे। इसी तेल में हम एक चम्मच जीरा डालेंगे, एक छोटा साइज का प्याज जिसे बारीक काट कर डालेंगे, दो लाल मिर्च डालेंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम उसमें पिसा हुआ मसाला डालेंगे। उसे भी हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। दो मिनट बाद हम उसमें मसाले डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे।
और एक चम्मच से थोड़ा कम हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है, ये तीखी वाली लाल मिर्च है। इसे हम मिक्स कर लेंगे और थोड़ा पानी डालेंगे और इसे ढक कर हम पका लेंगे जब तक कि तेल ऊपर ना आ जाए। इसे देखिए हमने बीच बीच में चलाते हुए पका लिया है और जब यह तेल ऊपर आ जाए, मसाला पक जाए, तब हमने इसमें हरी मटर डाला है। हमने एक कप हरी मटर डाला है। इसे हम 10 मिनट तक पकाएँगे ताकि मटर अच्छी तरह पक जाए। इसे बीच बीच में हम चलाते रहेंगे ताकि मसाला नीचे जले नहीं। देखिए हमने इसे 10 मिनट तक पकाया है। मटर भी अच्छी तरह गल चुका है और मसाला भी बिल्कुल अच्छी तरह पक चुका है। अब हम इसमें फ्राई किया हुआ suran डालेंगे, इसे भी मिक्स कर लेंगे और हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें गरम पानी डालेंगे। हमने ये दो कप पानी डाला है। आपको सब्ज़ी की ग्रेवी कितनी रखनी है उस हिसाब से पानी डालें और इसे हमने पाँच सात मिनट तक और पका लिया है। देखिए सब्ज़ी पक चुकी है, इसका कलर भी कितना सुंदर आया है। ये सब्ज़ी खाने में बहुत टेस्टी होती है, इसे आप ज़रूर ट्राई करें। अब हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे। हमारी suran और हरे matar ki sabzi बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है, जिसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी recipe पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।